हेलो एवरीवन, मैं Minakshi Bajaj एक बार फिर आप सबका welcome करती हूं अपने चैनल पर। मुझे उम्मीद है कि मेरी चैनल से पढ़ के आपको कई सारे टॉपिक्स अच्छे से समझ आते हैं। मेरे चैनल पर आपको मिलेंगे कई सारे सब्जेक्ट्स के ऊपर कंप्लीट वीडियो लेक्चर्स, तो अपनी नॉलेज को बढ़ाइए और सपनों को साकार कर लीजिए। तो मैं आपके साथ डिस्कस कर रही हूँ रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के बारे में। इसे मैंने आपके साथ डिस्कस करा है टोटल आठ पार्ट्स में। हर एक चीज को डिटेल में एक्सप्लेन किया है मैंने। आज हम डिस्कस करने वाले हैं पार्ट सेवन, जिसमें हम जानेंगे कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया किस प्रकार से मनी मार्केट को, गवर्नमेंट सिक्योरिटीज को और फॉरेन एक्सचेंज के रिलेटेड रेगुलेशंस बनाता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के वीडियो लेक्चर को। टॉपिक स्टार्ट करने से पहले छोटा सा रिकैप। जैसे कि मैंने आपको बताया कि Reserve Bank of India India का एक सेंट्रल बैंक है जो कि सारा कारोबार पैसे का संभालता है और नियंत्रित भी करता है। दस मेन फंक्शंस मैंने आपके साथ डिस्कस किए हैं। पिछले वीडियो लेक्चर्स में हमने फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट या इसके रिजर्व्स की मैनेजमेंट के बारे में अच्छे से जान लिया है। आज हम टॉपिक को आगे बढ़ाने वाले हैं और सीखने वाले हैं रेगुलेशंस के बारे में कि किस प्रकार से rbi अच्छे से पूरी मॉनेटरी ऑपरेशंस को संभालता है ताकि देश में ये सब ऑपरेशंस एक नियमित रूप से चलें। भारत में जितनी भी मॉनेटरी ऑपरेशंस होती हैं उन सब का दारोमदार टिका है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के रूल्स एंड रेगुलेशंस के ऊपर। इन मॉनेटरी ऑपरेशंस को रेगुलेट करने के लिए तीन कैटेगरीज बनाई गई। सबसे पहली स्लाइड में ध्यान से देखिए, लिखी है open market operation. Open market operations एक साफ साफ और सीधा अधिकार है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के पास। अधिकार है परचेज और सेल करने का गवर्नमेंट सिक्योरिटीज। इस टूल की मदद से पूरी मॉनेटरी मैनेजमेंट की जाती है rbi के द्वारा। rbi समय समय पर सेकेंडरी मार्केट में सिक्योरिटीज की सेल और परचेज करता है और ये सारा काम अब इलेक्ट्रॉनिक नेगोशिएटेड डीलिंग सिस्टम की मदद से ही होता है। इसे ऑर्डर मैचिंग भी बोला जाता है। ये एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पर बिड्स डाली जाती है और ऑफर को एक्सेप्ट किया जाता है और Reserve Bank of India secondary market transactions को सेटल करता है। सेटल करने के लिए रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के पास है Clearing Corporation of India Limited. सारा सेटलमेंट का प्रोसेस इसी के द्वारा ही किया जाता है।
ये है डिलीवरी वर्सेस पेमेंट मोड, जिसमें नेट बैलेंस निकाला जाता है और नेटेड फंड की सेटलमेंट कर दी जाती है। अब सेटलमेंट करेंगे कहाँ? सेटलमेंट करेंगे करंट अकाउंट के में। करंट अकाउंट जो कि मेंटेन किया जाएगा रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के पास। अब ये डेजिग्नेटेड सेटलमेंट बैंक है उन मेंबर्स के लिए भी जिनका करंट अकाउंट rbi के पास नहीं है। तो इन सिक्योरिटीज की सेटलमेंट कर दी जाती है और देश में कारोबार को बढ़ाया जाता है। तो इसी तरीके से गवर्नमेंट सिक्योरिटीज की ट्रेडिंग को फैसिलिटेट करता है rbi और ये एक गारंटीड सेटलमेंट प्रोसेस भी है। इसी के कारण किसी भी तरीके का डिफॉल्ट सिस्टम के अंदर नहीं आ पाता। मॉनेटरी ऑपरेशंस को अच्छे से चलाने के लिए rbi का जो दूसरा काम है वह है लिक्विडिटी एडजस्टमेंट फैसिलिटी। अब ये काम कैसे किया जाता है? सबसे पहले तो ये जानिए कि लिक्विडिटी का मतलब क्या होता है। लिक्विडिटी का मतलब होता है ऐसी श्योरिटी होना कि कैश हर समय उपलब्ध होगा एक रीजनेबल कॉस्ट के ऊपर, ताकि जो भी सिस्टम है वह अपनी सारी की सारी लायबिलिटीज को मीट कर पाएगा। अब किस लेवल पर इसको रखना है ये rbi ही निर्धारित करता है और इसे निर्धारित करने के लिए रेट मनी मार्केट में rbi के द्वारा ही सेट किए जाते हैं। इसके अंदर दो रेट्स हैं, एक है रेपो रेट और दूसरा है रिवर्स रेपो रेट। इसके ऊपर डिटेल में वीडियो लेक्चर चैनल पर अवेलेबल है। सबसे पहले तो थोड़ा सा मैं डिटेल में आपको बता देती हूँ। रेपो ट्रांजैक्शन का मतलब होता है कि जब रिजर्व बैंक को लगता है कि लिक्विडिटी कम है तो वह लिक्विडिटी को बढ़ाने के लिए जो सिक्योरिटीज है उन्हें खरीदना शुरू कर देता है ताकि पैसा मार्केट में आ जाए। और दूसरी तरफ रिवर्स रेपो ट्रांजैक्शंस होती है, जब लिक्विडिटी ज्यादा हो जाती है तो उस समय उस लिक्विडिटी को एब्जॉर्ब करने के लिए rbi प्रोवाइड करने लगता है सिक्योरिटीज को। तो इस प्रकार से R B I liquidity adjustment facility operations करता है और ऑक्शंस कंडक्ट करता है दिन में एक या दो बार, और इस ऑपरेशंस की मदद से वह मॉड्यूलेट कर देता है जितनी भी ओवरनाइट लिक्विडिटी कंडीशन उसे इफेक्टिवली चलानी होती है उसको। अब इसके अंदर अगला पॉइंट आ जाता है मार्केट स्टेबलाइजेशन स्कीम का। ये एक बहुत ही जरूरी स्कीम है जिसे कि इंट्रोड्यूस किया गया था अप्रैल दो हज़ार चार में। अब इस स्कीम को इंट्रोड्यूस करने के पीछे बेसिकली पर्पस था गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के दिमाग में ये कि जितनी भी सिक्योरिटीज हैं सरकारी, चाहे वो ट्रेजरी बिल्स हैं या किसी भी और प्रकार की सिक्योरिटी है, उसको अच्छे से इशू किया जाए और एब्जॉर्ब कर लिया जाए जितना भी सरप्लस मार्केट में है। इससे जो स्ट्रक्चर है वह ड्यूरेबल होगा, किसी भी प्रकार की मुसीबत नहीं आएगी और लिक्विडिटी पोजीशन को एक लंबे समय तक अच्छे तरीके से मैनेज किया जाएगा। अब इसे जब क्रिएट किया गया था तो यहाँ पर इसे रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के पास ही अच्छे से छोड़ा गया था और ये एक ऐसा टूल था जिसकी मदद से जो भी इम्पैक्ट आ रहा है लिक्विडिटी पोजीशन का फॉरेन एक्सचेंज मार्केट के द्वारा, उसे संभाल लिया जाए। तो ये एक ऐसा टूल था जिससे मार्केट में स्थिरता लाए जाने की कोशिश की जाती थी। तो इस फंक्शन के अंदर रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का मेन ध्यान है मनी मार्केट को अच्छे से रेगुलेट करने का, फॉरेन एक्सचेंज में आ रही वॉलेटिलिटी का हमारे देश के ऊपर कोई भी असर ना आए इसका ध्यान रखने का, और गवर्नमेंट सिक्योरिटीज की सेल और परचेज को ऐसे मैनेज करने का कि देश में लिक्विडिटी पोजीशन हमेशा ही स्टेबलाइज्ड रहे। मॉनेटरी ऑपरेशंस को अच्छे से चलाने के लिए जितने भी मनी मार्केट के अंदर रेगुलेशंस हैं या जितने भी प्रकार के नए नए इंस्ट्रूमेंट्स को डेवलप करना है, ये rbi ही इसके रिलेटेड सारे रेगुलेशंस बनाता है और मनी मार्केट को डेवलप करता है। कई प्रकार के मार्केट में इंस्ट्रूमेंट्स आ चुके हैं, जैसे कि आप यहाँ पर स्लाइड में देख सकते हैं कॉल या notice term money market, repo market, certificate of deposit, commercial papers, इसके अलावा collateralised borrowings and lending obligation. अब जितने भी ये सिस्टम है इनकी ट्रांजैक्शंस और रिपोर्टिंग rbi के द्वारा ही की जाती है और ये सारा काम होता है नेगोशिएटेड डीलिंग सिस्टम, जो कि मैंने अभी आपको पिछली स्लाइड में समझाया था, एनडीएस कॉल प्लेटफॉर्म के ऊपर। पिछले पार्ट में हमने अच्छे से जाना था कि देश में फॉरेन एक्सचेंज को लेके आना rbi की ही रिस्पॉन्सिबिलिटी है। अब इसको मैनेज करने के लिए rbi के पास है एक्सचेंज रेट मैनेजमेंट पॉलिसी, जिसे कि कंडक्ट करता है rbi एक निर्धारित फ्रेमवर्क के अंदर। अब पिछले कई सालों में कई प्रिंसिपल्स बनाए गए हैं बहुत ही ध्यान से, ताकि मैनेज किया जा सके एक्सचेंज रेट को फ्लेक्सिबिलिटी के साथ बिना किसी फिक्स्ड टारगेट के। अब इसके अंदर कोई भी प्री अनाउंस टारगेट्स नहीं होते और rbi के पास एबिलिटी है कि जब जरूरत पड़े उस समय वह इंटरवीन यानी दखल अंदाजी कर सकता है।
वह अलाउ करता है डिमांड और सप्लाई कंडीशंस को कि वह ही डिटरमिन करे कि एक्सचेंज रेट क्या होगा, किस प्रकार से मूवमेंट होगी, पर ये मूवमेंट ऑर्डरली होनी चाहिए। rbi का मेन ऑब्जेक्टिव यही है कि देश में एक्सचेंज रेट मैनेजमेंट पॉलिसी हो, ताकि कभी भी किसी भी प्रकार की वॉलेटिलिटी, अस्थिरता का बुरा असर हमारे देश की अर्थव्यवस्था के ऊपर ना आए। अगर किसी समय कोई भी ऐसी एक्टिविटी होती है जो हमारे देश को डिस्टेबलाइज कर सकती है, उस एक्टिविटी को प्रिवेंट करना। देश में जितनी भी फॉरेन एक्सचेंज मार्केट है उसे एक ऑर्डरली यानी निर्धारित और सिस्टमैटिक वे से डेवलप करना। ज्यादा से ज्यादा कोशिश करना कि देश में रिजर्व्स बढ़े, एसेट्स बढ़े फॉरेन एक्सचेंज के। इसके अलावा डेली बेसिस पर जो भी रेट है उसको अच्छे से पढ़ना और उसी हिसाब से निर्णय लेना, ताकि मार्केट जो है वो बढ़ती जाए, उसी हिसाब से कंप्यूटेशंस करना और सारी इंफॉर्मेशन को आगे डिसेमिनेट या डिस्ट्रीब्यूट करना। तो इसके साथ ही हमारा आज का वीडियो लेक्चर कंप्लीट हुआ। हमने जाने कई सारी रेगुलेशंस जो कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने बनाए हैं मॉनेटरी ऑपरेशंस को एक बेहतर ढंग से चलाने के लिए। किस प्रकार से मनी मार्केट में इंस्ट्रूमेंट्स बनाए जाते हैं, फॉरेन एक्सचेंज को कैसे हैंडल किया जाता है और जो सरकारी सिक्योरिटीज मार्केट है उसमें कैसे खरीद और बेच किया जाता है, ताकि देश में कभी भी लिक्विडिटी पोजीशन जो है वो नेगेटिव ना हो। हम मिलेंगे बहुत जल्द एक नए वीडियो लेक्चर में, जिसमें हम जानेंगे कि rbi का डेवलपमेंटल रोल क्या है और कैसे rbi समय समय पर रिसर्च करता है और स्टैटिस्टिक्स और डाटा पब्लिश करता है देश में फ्यूचर की रिसर्च करने के लिए। तो आप भूलिएगा नहीं, लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब।